वेलकम तो यूपी एस्सी एग्जाम इंसाइडर तो जैसे हम एम लक्षमिकान का फिफ्थ चैप्लर यूनन एन इस टेरिटरी देख रहे थे तो वहाँ पे हम बात करे थे कुछ फ्यूचर में जब इंडिया टेरिटरीज को अक्वायर करेगा तब मैंने कहा था कि कुछ टेर पर है तो एक टेरिटरी जो हम देखेंगे वह है पहली दाद्रायन नागर हवेली तो यह पोच्यूगीस के अंदर थे अब जब 1947 में हमें इंडिपेंडेंस मिला था तो वह ब्रिटिश से मिला था बट जो कुछ दूसरी जगह थी जैसे पोच्यूगीस थे फ्रेंच थे त लोग तभी इंडिया में ही थे तो एक टेरिटरी दाद्रायन नागर हवेली पोच्यूगीस के अंदर थी तो वो उन्होंने लिब्रेट किया वो प्लेस को 1954 में फिर उसके बाद 1961 तक उसका वो जो प्लेस का एड्मिनिस्ट्रेशन था वो वहां के ही जो लोग थे उन्होंन 54 से 1961 तक कुछ 7 यर्स तक वहां के लोग के एड्मिनिस्ट्रेशन जो लोगों ने चुना था वो लोग वो कर रहे थे दें 1961 में जब 10th constitutional amendment किया तब वो particular territory इंडिया में जॉइन कर आई गई अब हम बात करेगे गो एंड डमनेंट यूगी तो यह भी पोच्यूगीज में था पोच्यूगीज के अंदर ही था बट 1961 में पोच्यूगीज ने खुछ से लिबरेट नहीं किया था यह पुलीस आक्शन के थूरू हमने अक्वायर किया था अब उसे भी union territory का नाम दिया ग तो कभी भी हम जब future territory को इंडिया के अंदर आड कर रहे है तो constitution में amendment करना पड़ेगा चेंज करना पड़ेगा जहां पर यह लिखा है कि कौन कौनसी territory इंडिया का पार्ट है फिर 1987 में गोआ को state बोल दिया गया लेकिन जो दमनेंड दियू था उसका status था वो union territory ही continue किया गया state और union territory में क्या difference होता है कि state की पास खुद का legislature हो सकता है वो खुद से खुद को कुछ rule कर सकता है लेकिन जो union territory है उसको directly जो central government होती है पार्लमेंट होती है वो rule करती है तो गोआ को statehood दे दिया गया था लेकिन दमन दियू जो था वो union territory ही रहा फिर पुड़ुचेरी अब य फिर जो फ्रेंच ने 1954 में उसे इंडिया को दे दिया और इसको क्या state इसका पुद्डुचेरी को क्या title दिया गा कि वो इंडिया की क्या है acquired territory है 1962 तक उसे union territory दे दिया गया जब 14th constitutional amendment हुआ तो 14th constitutional amendment से पुड़ुचेरी को इंडिया का पार्ट बता दिया गया और फिर उसे कौनसा title दिया कि वो क्या है union territory है और कौनसा establishment था उदा फ्रेंच establishments थे फिर बात करें Sikkim की तो Sikkim जो है वो एक princely state था वो किसी French या Portuguese ruler के अंदर नहीं था वहाँ पे एक local ruler थे चोग्याल तो Sikkim को जब 1947 में इंडिया इंडिया इंडिपेंट हुआ तो Sikkim को एक protectorate state of India का title दिया गया इसका मतलब कि वहाँ पे जो local ruler है चोग्याल वो ही र कुछ responsibilities लेगा Sikkim की जैसे कि उसका defense, external affairs and communications then 35th Constitutional Amendment Act से 1974 से Sikkim को associate state बना दिया गया because Sikkim को और भी इंडिया के साथ merge होना था और associate state बनाने के लिए constitution में एक नया article आड़ किया गया article 2a जो कि अब भटा दिया गया है then 1975 में जो Sikkim प्लेस है उदर referendum हुआ and चोग्याल को fully abolish कर दिया और Sikkim जो है इंडिया का part बन गया अब Sikkim को इंडिया का part बनाने के लिए वाप इसे constitutional amendment act लगेगा तो 36th constitutional amendment से Sikkim हमारे इंडिया का part बन गया और चोग्याल जो है उसे completely abolish किया गया और तभी article 2a and 10th schedule में जो कुछ changes किये थे जब उसे associate state का गया तब वो सारे भी remove कर दिये गए झाल